नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में शाउमी रेडमी के 50i 5G वर्सस वीवो X60 का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डायमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो रेडमी के 50i 5G में 6.44 इंच जबकी X60 में 6.28 इंच की लेंथ मिलती है जोकी रेडमी के 50i 5G से कम है Width की बात करें तो, Treadme K50i 5G में 2.92 इंच जबकी X-Sart में 2.95 इंच की Width मिलती है बात करें थिकनेस की तो, Treadme K50i 5G में 0.35 इंच जबकी X-Sart में 0.29 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो Redmi K50i 5G में 200 ग्राम्स जबकि X6 में 176 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Redmi K50i 5G में Ips LCD जबकि X6 में AMOLED की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो Redmi K50i 5G में 20.5 रेशियो 9 जबकि X6 में 19.8 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो Redmi K50i 5G में 6.6 इंचर जबकि X6 में 6.56 इंचर मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन Redmi K50i 5G में 1080 by 2460 और X6 में 1080 by 2376 मिलता है स्क्रीन टू बॉड़ी रेशियो Redmi K50i 5G में 85.34 जबकि X6 में 86.8 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI डेंसिटी की तो Redmi K50i 5G में 407 पिक्सेल प्रती इंच जबकि X6 में 398 पिक्सेल प्रती इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेश्टाएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो Redmi K50i 5G में 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera और आखिर में Macro Camera देखने को मिलता है और X6 की बात करें तो इसमें भी हमें 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में depth camera देखने को मिलता है बात करें विडियो camera की तो Redmi K50i 5G में 9 different type के features मिल जाते हैं और X-Sat की बात करें तो उसमें 8 different type के features मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो Redmi K50i 5G में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 3 different features मिलते हैं और X-Sat में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 4 different features मिलते हैं अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो Redmi K50i 5G में Mali-G610 MC6 जबकी X-Sat में Adreno 650 मिलता है चिप सेट की बात करें तो Redmi K50i 5G में MediaTek Dimensity 8100 MT6-895Z और X-Sat में Qualcomm Snapdragon 870 मिलता है बात करें RAM की तो Redmi K50i 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 6 GB 8 GB की RAM मिलती है जबकी X-Sat में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 8 GB 12 GB RAM मिल जाती है बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते है वो दोनों फोन में सेम ही दो variant देखने को मिलता है और दोनों फोन में सेम ही 128 GB 256 GB की Storage मिलती है Expandable Memory दोनों फोन में नहीं है Operating System की बात करें तो Redmi K50i 5G में Android V12 जबकी X-Sat में Android V11 देखने को मिलती है Battery, Redmi K50i 5G में 5080 mAh जबकी X-Sat में 4300 mAh देखने को मिलती है अई अब Main Feature को देखते हैं Colors की बात करें तो Redmi K50i 5G में 3 Colors जबकी X-Sat में 2 Colors option मिलते हैं Sub Information देखने के बाद बात करें Price की तो Redmi K50i 5G में 2 Variant देखने को मिलते हैं जो की 6 GB RAM 128 GB Storage के साथ 25,999 रूपीज 8 GB RAM 256 GB Storage के साथ 28,999 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें X-Sat की तो उसमें 2 Variant देखने को मिलते हैं जो की 8 GB RAM 128 GB Storage के साथ 37,980 रूपीज 12 GB RAM 256 GB Storage के साथ 49,990 रूपीज में मिलते हैं दोस्तों अब बात करते हैं प्रांज और कॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो Xiaomi Redmi के 50i 5G में 8 फायदे और 7 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Vivo X60 की तो उसमें 4 फायदे और 3 नुकसान देखने को मिलता है फायनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में X60 आगे है में कैमरा में Redmi के 50i 5G आगे है फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मेंस में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Google Pixel 6 5G है दूसरा Vivo V23 Pro 5G है तीसरा Vivo V25 Pro 5G है और लास्ट कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें ECO 95G है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना